हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Samsung Galaxy F55 5G phone में अगर आपका जो ये Hotspot है वो ऑन नहीं हो रहे, या फिर यहाँ पर जो ये Hotspot का ऑप्शन होता है अगर ये ऑन नहीं हो रहे, तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में जो है इस Hotspot Problem को सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके फ़ोन में Hotspot on नहीं हो रहा है तो आप लोग जो है अपने जो है मोबाइल डाटा को किसी भी दूसरे फ़ोन के साथ शेयर नहीं कर पाओगे, क्योंकि वो Hotspot के ज़रिए ही जो है मोबाइल डाटा शेयर होता है। वहाँ पर से वाईफाई को जो इस Hotspot के साथ कनेक्ट करेंगे तो जो है आपका जो मोबाइल डाटा वो शेयर कर पाएंगे। लेकिन अगर आपका Hotspot ही ऑन नहीं हो रहा तो कैसे आप लोग इसको सॉल्व करेंगे, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hotspot Problem को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जनरल मैनेजमेंट का। तो इस जनरल मैनेजमेंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, रीसेट पे क्लिक करेंगे। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिए तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा reset WiFi and Bluetooth settings, इस पर क्लिक करेंगे और रीसेट सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक कर देंगे तो आपका जो वाईफाई सेटिंग्स होता है, जो ब्लूटूथ सेटिंग्स होता है, जो Hotspot सेटिंग्स होता है, सब यहाँ पर से रीसेट हो जाएंगे और आपका जो Hotspot Problem था वो भी सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी सॉल्व नहीं हो रहा है तो आप लोग अपने फ़ोन को फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो। अगर आपको फैक्ट्री रीसेट करना नहीं आता है तो इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना के रखा है, आप लोग मेरे चैनल में जाके देख सकते हो और फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो। फैक्ट्री रीसेट करने से आपका Hotspot Problem ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Samsung Galaxy F55 5G phone में Hotspot Problem को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।